नमस्कार दोस्तों, अगर आपको याद हो तो फर्स्ट ऑफ मार्च 2019 को जो हमारे wing commander abhinandan varthaman हैं उनको रिलीज किया गया था पाकिस्तान के द्वारा। लेकिन जब ये रिलीज किए जा रहे थे उस समय पाकिस्तान पूरे विश्व को एज अ ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर दिखाने की कोशिश कर रहा था कि देखिए किस तरह से जो पाकिस्तान है वो मानवता को आगे रखता है और यहाँ पर हमारे जो wing commander abhinandan है उसको रिलीज किया जा रहा है। लेकिन आज कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हुए हैं, स्पेशली यहाँ पर मैं बताऊं तो जो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली है, जिस तरह से हमारे देश में पार्लियामेंट है, संसद है, वैसे ही पाकिस्तान में जो नेशनल असेंबली है वहां पर कुछ ऑपोजिशन के एक व्यक्ति के द्वारा एक स्पीच दिया गया और यहां पर यह कयास अब लगाए जा रहे हैं कि जी नहीं, यहां पर एक तरह से पाकिस्तान फोर्स किया गया था भारत की तरफ से, जिसकी वजह से आखिरकार उनको रिलीज करना पड़ गया wing commander abhinandan को। तो ये पूरा मामला है क्या, क्या क्या सिलसिला हुआ, इन सब चीज के बारे में मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्स है, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड में ले जाना चाहता हूं। अगर आपको याद हो तो फोर्टीन्थ ऑफ फरवरी यही वो दिन था जब आतंकवादियों ने पुलवामा अटैक किया था और जिसकी वजह से करीब 40 सीआरपीएफ जवान हमारे वीर गति को प्राप्त हो गए थे। लेकिन उसके बाद से जो पूरा देश है वो काफी शोक मना रहा था। अगर आपको वो माहौल याद हो तो काफी ज्यादा निराशा थी देशवासियों के बीच में। लेकिन इसी बीच यहां पर विद इन 12 डेज के अंदर भारत ने डिसाइड किया, हमारे आर्मी ने, हमारे सरकार ने डिसाइड किया कि ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ फरवरी को अर्ली मॉर्निंग में यहां पर हम बॉम्बार्डिंग करेंगे जैश ए मोहम्मद के जो टेररिस्ट कैंप है balakot के अंदर, जो कि एग्जैक्टली पाकिस्तान के अंदर है। अब देखिए ये जो टेररिस्ट कैंप है balakot, इसकी लोकेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। आप यहां पर अगर देखोगे मैप है ये, ये है आपका एलओसी, मतलब कि लाइन ऑफ कंट्रोल, और इसके इधर वाला पार्ट है जिसको हम कहते हैं गिलगित बल्तिस्तान, और जो पूरा एरिया है इसको कहा जाता है पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर। तो ये तो एरिया हम क्लेम करते हैं, लेकिन जो balakot है ये प्रॉपर पाकिस्तान में है। एग्जैक्टली मैं आपको बताऊं तो जो खैबर पख्तूनख्वा का आपका रीजन है, वहां पर जो प्रोविंस है खैबर पख्तूनख्वा, वहां पर ये आपको balakot मिलेगा। तो हमारी जो एयरफोर्स है वो प्रॉपर पाकिस्तान में जाकर यहां पर balakot के अंदर जो जैश ए मोहम्मद के टेररिस्ट कैंप थे उनको यहां पर बॉम्बार्डिंग करना स्टार्ट कर दी। अब इसको देखते हुए ऑब्वियस सी बात है, जो भारत के अंदर, जो पाकिस्तान के अंदर वहां की जो सरकार है उसकी जो छवि है पब्लिक के बीच में वो कहीं ना कहीं गिरने लगी। और इसको देखते हुए पाकिस्तान ने क्या किया कि एज अ दिखाने के लिए जस्ट यहाँ पर आप कह सकते हो कि अगर आपको याद हो तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को पाकिस्तानी एयरफोर्स ने क्या किया, कुछ उनके प्लेन्स आए और यहाँ पर जो खाली जगह था, मतलब कि उनका एग्जैक्ट टारगेट हमारे आर्मी कैंप्स नहीं थे, जो जो थोड़े बहुत खाली जगह थे वहां पर थोड़ा सा उन्होंने बम्स वगैरह फेंक कर और वो वापस जाने लगे। अब इसी के बीच में हमारे जो पायलट्स थे उन्होंने यहां पर कैप्चर करना स्टार्ट किया पाकिस्तानी एयरफोर्स को। और इसी बीच यहां पर क्या होता है कि एक डॉग फाइट हो जाती है हमारे जो abhinandan है उनके बीच और पाकिस्तानी एयरफोर्स के बीच। तो हमारे जो abhinandan है वो मिग 21 बाइसन जेट चला रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ अगर आप देखोगे तो पाकिस्तानी जो एयरफोर्स है उनके पास एफ सिक्सटीन था, जो कि बहुत ही एडवांस्ड एयरक्राफ्ट है जो कि यूएस ने यहां पर पाकिस्तान को दिया था। तो डॉग फाइट के बीच क्या होता है कि यहां पर हमारे जो abhinandan है उन्होंने भी एफ सिक्सटीन को गिरा दिया और दूसरी तरफ से एफ सिक्सटीन ने भी यहां पर जो मिग 21 है उसको गिरा दिया। तो ऑल्दो यहां पर जो वर्धमान, abhinandan varthaman है उनको कुछ ऐसा हुआ नहीं, लेकिन आखिरकार उनका जो एयरक्राफ्ट है वो क्रैश हो गया और वो लैंड कर गए एलओसी में, that is line of control में यहां पर लैंड की। एक तरह से पाकिस्तानी आर्मी ने फिर क्या किया, उनको कैप्चर कर लिया और अल्टीमेटली आपने देखा होगा कि फर्स्ट ऑफ मार्च को उनको रिलीज कर दिया गया विद इन वन डे में। लेकिन जब ये रिलीज किया जा रहा था, ये सा, सारे पिक्चर्स अगर आपको याद हो तो यहां पर पाकिस्तान अपने आप को दिखाने की कोशिश कर रहा था कि वो एज ए ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर के तौर पर यहां पर रिलीज किया जा रहा है। लेकिन अब देखिए क्या होता है, वहां की जो नेशनल असेंबली है पाकिस्तान की, जैसे हमारे यहां संसद है, तो नेशनल असेंबली में वहां की ऑपोजिशन पार्टी के एक महत्वपूर्ण लीडर हैं पीएमएलएन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, जो नवाज शरीफ की पार्टी है, उनके लीडर हैं अयाज सिद्दीकी सिद्दीक। तो उन्होंने यहां पर बेसिकली बोला है कि जब ये पूरा सिलसिला चल रहा था और जब हमने abhinandan को कैप्चर किया हुआ था तो यहां पर एक पार्लियामेंट की मीटिंग चल रही थी, पार्लियामेंट्री मीटिंग चल रही थी, और उस समय जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, इस समय आपको याद होगा अक्सर ये न्यूज में आया करते हैं, शाह महमूद कुरैशी, उन्होंने इस मीटिंग में यहां पर कहा कि अगर हम अगर हम abhinandan को नहीं छोड़ते हैं तो यहां पर भारत रात के 9 बजे तक डायरेक्टली अटैक करना स्टार्ट कर देगा। और इसी को देखते हुए यहां पर आप देख सकते हो कि ये जो पूरा वीडियो क्लिप है काफी ज्यादा ट्रेंडिंग में हो गया है सोशल मीडिया पर, इसी पर से यहां पर मैंने स्क्रीनशॉट लिया हुआ है। और इनके द्वारा एग्जैक्ट वर्ड्स देखिए आप क्या कह रहे थे कि जब ये पार्लियामेंट की मीटिंग, पार्लियामेंट्री मीटिंग चल रही थी तो इमरान खान ने तो अटेंड करने से ही रिफ्यूज कर दिया था। और इस मीटिंग के बीच यहां पर जो उनके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं जनरल बाजवा, वो यहां पर एंटर करते हैं, उनके जो पैर हैं वो कांप रहे थे, कुछ कुछ वो विस्पर कर रहे थे। और उसी बीच यहां पर फॉरेन मिनिस्टर ने कहा for God sake let Abhinandan go, अगर अब abhinandan को नहीं छोड़ते हैं तो रात को 9 बजे तक यहां पर जो भारत है वो अटैक कर सकता है। तो एक तरह से यहां पर एक चीज तो स्थापित हो जाती है कि जो पाकिस्तान ने रिलीज किया था, एक तरह से भारत ने काफी हैवी प्रेशर बनाया हुआ था पाकिस्तान के ऊपर। इनफैक्ट ये सारी चीजें आज जब चल रही थी तो जो हमारे फॉर्मर एयर चीफ हैं मार्शल बी एस धनोआ, जब ये पूरा balakot का ये सिलसिला हुआ था उस समय के आर्मी चीफ जो एयर चीफ थे हमारे मार्शल बी एस धनोआ, उनका यहाँ पर बयान आता है और उन्होंने यही चीज़ कहा कि अगर पाकिस्तान अगर रिलीज नहीं करता तो ये जो फॉरवर्ड बेस है, ये जो आप देख रहे हो ना, ये एलओसी पर यहाँ पर पाकिस्तान के ये जो बेस बने हुए होते हैं उसको फॉरवर्ड बेस कहते हैं। तो हमारा पूरी तरह से प्लान था कि ये जो फॉरवर्ड बेस है हम उसके ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देंगे। एग्जैक्टली आप यहाँ पर देख सकते हो कि उनका कहना है कि पाकिस्तान को पता था कि भारत की कैपेबिलिटी क्या है और यही इसी वजह से ये एक तरह का डिटरेंस का काम किया। अब देखिए यही होता है जब हम कहते हैं कि यहाँ पर हमारे मिलिट्री में इतना एक्सपेंडिचर करना है, जो बजट का काफ़ी बड़ा हिस्सा हमारे डिफेंस पर जाता है, वो एक तरह से डिटरेंस का काम करता है। डिफेंस में बजट लगाना इसका मतलब ये नहीं है कि एग्जैक्टली हम वॉर में चले जाएंगे, लेकिन हमें देखना होगा कि हमारे पड़ोसी जो मुल्क हैं, पड़ोसी देश हैं, वो किस प्रकार की हरकतें करते हैं और इसी हिसाब से हमें भी अपनी जो डिफेंस कैपेबिलिटीज हैं उसको लगातार स्ट्रांग करनी होगी। जितना ज़्यादा स्ट्रांग होगा उतना ज़्यादा जो डिटरेंस है वो काम करेगा। इनफैक्ट उनका कहना था कि ये जो सिलसिला हुआ था इसको आप दो पार्ट में देख सकते हो। एक तो मेन प्रेशर बनाया गया था जो डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं और जो पॉलिटिकल प्रेशर है वो तो बना ही हुआ था, लेकिन जो दूसरा एक प्रेशर है वो था आपका मिलिट्री पोस्चर। यहां पर मिलिट्री अपने आप को पूरी तरह से ऑफेंसिव दिखा रही थी, मतलब कि एक तरह से अगर वो abhinandan को नहीं छोड़ती तो हम पूरी तरह से अटैक करने के लिए तैयार थे और इसी की वजह से यहां पर आप कह सकते हो कि पाकिस्तान के द्वारा तुरंत रिलीज करना पड़ गया था। इनफैक्ट क्योंकि अगर आप 1999 का वाकया याद रखेंगे उस समय भी यहां पर पाकिस्तानी फोर्सेस के द्वारा जो अजय आहूजा हैं वो मिग 21 यहां पर फ्लाई कर रहे थे, तो उस समय तो यहां पर पाकिस्तानी फोर्सेस ने क्या किया था, उनको मार दिया था, लेकिन इस बार वो ऐसा कुछ नहीं कर पाए। ये इंश्योर किया था हमारी एयरफोर्स ने, ताकि पूरी तरह से ऑफेंसिव पोस्चर दिखा के कि ऐसी कोई भी अगर हरकत करती है पाकिस्तानी आर्मी तो यहाँ पर हम पूरी तरह से एक्शन लेने के लिए तैयार हैं। इनफैक्ट जो बी एस धनोआ है यहाँ पर उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट रोजवेल्ट का यहाँ पर एक, एक जो लाइन है वो बताया और कहा कि speak softly and carry a big stick. तो कहीं ना कहीं हमें बोलना तो सही तरीके से चाहिए, लेकिन हमारे पास जो है एक छड़ी भी होनी चाहिए और ये जो मिलिट्री है वो एक तरह से बड़ी छड़ी का काम कर रहा था, जिसकी वजह से पाकिस्तान पूरी तरह से प्रेशर में था। तो ये पूरा मामला है दोस्तों, जिसकी वजह से कहा जा सकता है कि यहां पर जो, जो पाकिस्तान ने रिलीज किया था उस पर भारत का बहुत ज्यादा प्रेशर बना हुआ था। जाने से पहले जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था उसके पहले जस्ट एक और न्यूज खबर सामने आती है। देखिए, जब आपको पता है कि ऑपोजिशन के द्वारा कुछ बोला जाता है उसके बाद वापस से जवाब दिया जाता है रूलिंग पार्टी के द्वारा, तो रूलिंग पार्टी जो पीपीपी पावर में है इमरान खान गवर्नमेंट की, उनको उनके जो यहाँ पर फवाद चौधरी जो फेडरल मिनिस्टर हैं उनका यहाँ पर बयान आता है और देखिए ये क्या कह रहे हैं कि Pulwama was a great achievement. आप खुद सोचिए, ये खुले तौर पर पाकिस्तान की असेंबली में कहा जा रहा है कि Pulwama was a great achievement और अभी तक इमरान खान और पाकिस्तान ये कहता था कि पुलवामा हमने नहीं कराया, लेकिन यहाँ पर देखिए किस तरह से वो इसको एज अ अचीवमेंट के तौर पर बता रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पूरे विश्व को इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए किस तरह से जो डबल स्टैंडर्ड है वो पाकिस्तान के द्वारा किया जाता है। तो यही था दोस्तों पूरा वीडियो। यहाँ पर क्योंकि हम डिफेंस की बात कर रहे हैं, मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूँ। आपको बताना है कि कौन से देश के साथ जो मैचिंग है वो करेक्ट है। उनके जो इंटेलिजेंस सर्विसेज हैं, जैसे कि foreign intelligence service, ministry of state security, secret intelligence service, the Mossad, तो ये कौन कौन से देश के साथ करेक्ट मैचिंग हुआ है, इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो तो यहाँ पर आप टेलीग्राम से इसका राइट आंसर ले सकते हो। मैं लगातार कई सारे क्विजेस एमसीक्यू के फॉर्म में अपने स्टोरीज में डाल देता हूं, आप वहां पर जाकर प्ले कर सकते हो इंस्टाग्राम से। बाकी अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.